जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग NAGPUR DIVISION सेंट्रल रेलवे का JE C&W departmental question paper solve करेंगे, जो कि 7 मार्च 2024 को कंडक्ट हुआ था। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। जो भी फ्रेंड्स फर्स्ट टाइम के लिए वीडियो वॉच करेंगे तो ज़रूर पेन पेपर लेके आप लोग रेडी रहिए। आप लोग खुद का टेस्ट खुद ले सकते हैं। आप लोग जैसे कि क्वेश्चन रीड करेंगे वैसे ही आप लोग आंसर आप लोग का ले लीजिए। लास्ट में टाली करके देख सकते हैं कि आप लोग कितना इसमें सिक्योर किए हैं मार्क। तो चलिए फ्रेंड्स डायरेक्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, diameter of brake pipe is dash millimetre in BuXn wagon. तो बक्सन वागन के लिए पूछा है, तो यहीं पर आप लोग का ब्रेक पाइप हो गया या फीड पाइप, दोनों का ही आप लोग का जो डायमीटर रहेगा ये हो जाएगा 32 एम एम हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ चलिए। Thickness of flooring panel of LHB coach, LHB coach में जो फ्लोरिंग के लिए जो पैनल आप लोग का सीट यूज होगा इसमें इसका थिकनेस पूछ रहा है। तो ये आप लोग का फ्लोरिंग पैनल का एलएचबी कोच के लिए थिकनेस कितना होगा, ये 16 एम एम होगा। इस हिसाब से आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए आरसीएफ कोच के लिए फ्लोरिंग पैनल का थिकनेस कितना होगा। Dash number of SAB fitted in BRN wagon. तो बीआरएन वागन में आप लोग का स्लैक एडजस्टर बैरल जो फिट होगा यहीं पर पूछ रहा है ये आप लोग का कितना संख्या में एसएबी रहेगा, तो एक ही की संख्या में रहेगा, एक के संख्या में रहेगा। ऑप्शन ए के साथ चलिए, जो कि 14 इंच आप लोग का, सॉरी फ्रेंड्स, एक ही संख्या में रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं, dash type of brake block is provided in BuXn wagon. तो बक्सन वागन में आप लोग का ब्रेक ब्लॉक पूछ रहा है जो कि आप लोग का एल टाइप का होगा। यहीं पर अगर बक्सन एच एल होगा, अगर B M B S type का होगा तो आप लोग का के टाइप का ब्रेक ब्लॉक यूज हो सकता था, लेकिन यहीं पर आप लोग का ये बक्सन वागन मतलब simply under frame mounted brake cylinder system होता है, कन्वेंशनल आप लोग का वागन होता है, इसमें आप लोग का एल टाइप का ब्रेक ब्लॉक लगेगा। Capacity of air reservoir is dash litre in BuXn wagon. तो आप लोग का एयर रिजर्वर का कैपेसिटी पूछ रहा है बक्सन वागन के लिए, जो कि 100 लीटर होता है। नेक्स्ट चलते हैं, the capacity of control reservoir is dash litre in BuXn wagon. तो यहीं पर कैपेसिटी पूछ रहा है, सीआर का कैपेसिटी, कंट्रोल रिजर्वर का कैपेसिटी, तो ये कितना हो जाएगा, यहीं पर कैपेसिटी पूछा है, तो कैपेसिटी आप लोग का यहीं पर जो हो जाएगा 6 लीटर हो जाएगा। Dash number of brake cylinder is provided in BRN wagon. तो देखिए यहीं पर आप लोग का बीआरएन का आप लोग का जो ब्रेक सिलेंडर लगेगा, ये फ्लैट टाइप का वागन है, इसमें जो ब्रेक सिलेंडर लगेगा यहीं पर कितना संख्या में लगेगा पूछा है, जो कि एक के संख्या में रहेगा। और यहीं पर इसका जो डायमीटर होगा ये आप लोग का 14 इंच का रहेगा या 355 एम एम का रहेगा।
A dimension of S A B is dash M M in Buxton wagon. तो बक्सन वागन के लिए ए डायमेंशन पूछा है स्लैक एडजस्टर बैरल के लिए, तो यहीं पर जो ए डायमेंशन होगा ये seventy plus two minus zero होता है, तो इसमें जो आप लोग का सेवेंटी एम एम है ये हो जाएगा आप लोग का सही आंसर। तो जैसे कि मैक्सिमम आप लोग का वागन के लिए ये आप लोग का seventy plus two minus zero M M होता है, लेकिन एक B O B R N wagon है जो कि आप लोग का हुपर टाइप का वागन है, इसमें जो ए डायमेंशन होगा एस ए बी का ये आप लोग का twenty seven plus two minus zero M M हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, dash type of spring are fitted in Buxton wagon. तो बक्सन वागन में जो आप लोग का कॉयल स्प्रिंग फिट होगा, स्प्रिंग फिट होगा, वो हेलिकल टाइप का स्प्रिंग होगा। There are dash number of doors in newly built Buxton wagon. तो बक्सन वागन में जो आप लोग का दरवाजा संख्या पूछा है, डोर संख्या पूछा है, जो कि चार संख्या में होता है, लेकिन धीरे धीरे जो मॉडिफिकेशन होकर ये आप लोग का लास्ट में दो के संख्या में ही आप लोग का मैक्सिमम अभी जो वागन में आप लोग का डायगोनली दो के संख्या में ही डोर धीरे धीरे घट के दो, दो के संख्या में भी आ गया है। अभी जो इतना भी मॉडिफिकेशन हो रहा है, तो यहीं पर ऑप्शन में आप लोग चार के साथ चलिए। B L C rake is dash wagon units. तो यहीं पर देखिए बी एल सी जो रैक होता है, bogie low platform height container, जिसमें कंटेनर आप लोग का ट्रांसपोर्ट होता है, तो इसमें आप लोग का पूछा है कि B L C rake is dash wagon units. तो ये पांच वागन का आप लोग का यूनिट्स होता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं इसमें दोनों एंड में आप लोग का ए कार रहेंगे और बीच में आप लोग का तीन बी कार रहेगा। ये होता है फॉर्मेशन होता है। तो टोटल आप लोग का फोर्टी फाइव वागन होता है, ये ज़रूर ध्यान में रखें। इसमें नौ यूनिट रहता है और पर यूनिट में आप लोग का पाँच के संख्या में ये टोटल वागन रहते हैं। In B L C wagon for increasing automatic leverage ratio dash is provided. तो ये देखिए ऑटोमेटिक लीवरेज रेशो के लिए यहीं पर आप लोग का लोड हेम्टी डिवाइस को हटा के यहीं पर एल एस डी लगा दिया गया है, लोड सेंसिंग डिवाइस। ये आप लोग का एम्प्टी और लोडेड कंडीशन को सेंस करके ब्रेक सिलेंडर में उसी हिसाब से थ्री पॉइंट एट प्रेशर लोडेड में और आप लोग का two point two K G per centimetre square जो आप लोग का ब्रेक सिलेंडर में प्रेशर ये भेजता है, ये एल एस डी का काम होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। The speed of B L C rake is dash K M P H. तो देखिए यहीं पर स्पीड पूछा है बी एल सी रैक के लिए, जो कि आप लोग का हंड्रेड के एम पी एच होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए।
The speed of BuxN wagon is dash K M P H. यहीं पर बक्सन वागन के लिए पूछा है, स्पीड पूछा है, तो ये एम्प्टी लोड दोनों के लिए आप लोग का अलग ही होता है। तो यहीं पर देखिए जैसे कि आप लोग का 80 के एम पी एच दिया है, ये हो जाएगा आप लोग का सही आंसर हो जाएगा बक्सन वागन के लिए। ये स्पीड हो जाएगा जो कि एम्प्टी कंडीशन के लिए होगा, और लोडेड कंडीशन के लिए 75 के एम पी एच हो जाएगा। ये आप लोग का बक्सन वागन के लिए, ये भी ज़रूर नोट डाउन कर सकते हैं। Dash trolley is provided in BuxN wagon. तो बक्सन वागन में कौन सा ट्रॉली यूज होता है? केसनप, केसनप का अलग अलग वर्जन सब यूज होता है। Dash numbers of L S D has been provided in B O B R N wagon. तो B O B R N hopper wagon में लोड सेंसिंग डिवाइस कितने के संख्या में फिट होता है? ये एक के संख्या में, लेकिन आप लोग का बी एल सी में ये पर वागन दो के संख्या में रहता है, ये भी ज़रूर ध्यान में रखें। Dash bearing is provided in BuxN wagon. BuxN wagon में सी टी आर भी फिट होता है, cartridge stepper roller bearing. The diameter of B P is dash M M in conventional type coach. तो B P F P conventional type coach में ये 25 एम एम होगा। The colour of B P is dash in conventional coach. Conventional coach में बी पी का कलर ग्रीन होता है, इस हिसाब से आप लोग का एफ पी का कलर वाइट होता है। The colour of F P is dash in conventional coach, यही क्वेश्चन देखिए फिर रिपीट हुआ है, ये हो जाएगा आप लोग का व्हाइट हो जाएगा। The diameter of F P is dash M M in conventional coach. Conventional coach में एफ पी का डायमीटर पूछ रहा है 25 M M. The capacity of auxiliary reservoir is dash litre in conventional coach. Coach में ऑक्सिलरी रिजर्वर का capacity 200 litre. Dash number of brake cylinder provided in conventional coach. Conventional coach में ब्रेक सिलेंडर की संख्या पूछ रहा है, जो कि आप लोग का दो के संख्या में ये आप लोग का लगता था ब्रेक सिलेंडर, जिसका कि आप लोग का 14 इंच का साइज था, 355 M M. The diameter of brake cylinder is dash M M in conventional coach. तो कन्वेंशनल कोच में जो ब्रेक सिलेंडर यूज होता था दो के संख्या में, इसका डायमीटर 355 एम एम या इंच में आप लोग का 14 इंच का ये डायमीटर रहता था। The capacity of control reservoir is dash litre in conventional coach. ये देखिए कन्वेंशनल कोच में जो सी आर लगता था तो इसका कैपेसिटी 9 लीटर का था, ना कि 6 लीटर, यहीं पर गलती मत कीजिए।
Dash number of S A B provided in conventional coach. Conventional coach में दो के संख्या में एस ए बी फिट होता था, slack adjuster barrel. Dash number of brake cylinder is provided in B M B C coach. तो B M B C bogie mounted brake cylinder system में आप लोग का चार के संख्या में ब्रेक ये आप लोग का बी सी यूज होता था, ब्रेक सिलेंडर यूज होता था। नेक्स्ट चलते हैं diameter of brake cylinder in each dash M M in B M B C coach. तो bogie mounted brake cylinder system I C F coach में यहीं पर ब्रेक सिलेंडर का डायमीटर पूछा है जो कि दो सौ तीन एम एम होगा या इसको आठ इंच भी बोल सकते हैं। Dash type of brake block provided in B M B C coach. तो B M B C bogie mounted brake cylinder system में जो ब्रेक ब्लॉक यूज होगा ये के टाइप का कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक होता है। Choke hole diameter of passenger emergency alarm valve in B M B C coach. तो यहीं पर देखिए चोक होल डायमीटर पूछा है पी ई ए बी के लिए B M B C I C F coach में, जो कि एट एम एम का चोक होल डाया रहता है। Dash type of brake block used in conventional coach. तो कन्वेंशनल कोच में एल टाइप का ब्रेक ब्लॉक यूज होता था। Dash M M choke is provided in guard emergency valve in S L R. तो आप लोग का एस एल आर में गार्ड इमरजेंसी वाल्व का जो चोक होल डायमीटर वो रहता है ये भी एट एम एम का होता है। Dash type of brake block used in BuXn wagon. BuXn wagon में आप लोग का जो ब्रेक ब्लॉक यूज होता है सिंपली इसको एल टाइप लीजिए, अगर कहीं पर मेंशन नहीं है B M B S type का है या बक्सन एच एल वागन है। Dash type of brake block use in BuXn H L wagon, ये देखिए आ गया बक्सन एच एल वागन में। यहीं पर आप लोग सिंपली के टाइप कीजिए क्योंकि यहीं पर आप लोग का B M B S system use होता है, bogie mounted brake system use होता है, जो कि दो के संख्या में पर वागन में आप लोग का दस इंच या दो सौ पचपन एम एम का ब्रेक सिलेंडर लगता है। Payload of B C N H L wagon is dash ton. यहीं पर देखिए पे लोड पूछा है B C N H L wagon के लिए, तो यहीं पर आप लोग का ये क्या हो जाएगा payload B C N H L high level B C N wagon के लिए। यहीं पर आप लोग का पे लोड या जिसको कि आप लोग का कैरिंग कैपेसिटी बोलेंगे, तो ये हो जाएगा आप लोग का सेवेंटी, सेवेंटी वन टन हो जाएगा, जिसमें कि आप लोग का B C N H L के लिए ये भी डाटा याद रख सकते हैं। B C N H L wagon के लिए इसका सी सी जो होता है सेवेंटी वन टन होता है। इसका T R, T R weight twenty point eight ton. तो ग्रॉस इस हिसाब से इसको ऐड कर दीजिए ninety one point eight ton इसका ग्रॉस लोड।
Payload of Buxen M one wagon is dash ton. यहीं पर पे लोड पूछा है बक्सन एम वन वागन के लिए, ये आप लोग का 65 ton. At the time of continuity test dash K G per centimetre square pressure is drop by guard emergency valve. तो जब भी गार्ड और ड्राइवर के बीच में आप लोग का कंटिन्यूटी होता है तो एक के जी का प्रेशर ड्रॉप करके ही कंटिन्यूटी होता है मैक्सिमम आप लोग का टाइम में, जो कि आप लोग का एन रूट में कोई भी स्टेशन में गाड़ी रुकता है उसके बाद स्टार्ट होने से पहले ये आप लोग का कंटिन्यूटी टेस्ट होता है, या ओरिजिनेटिंग स्टेशन में भी आप लोग का कंटिन्यूटी होता है। तो कंटिन्यूटी का प्रोसीजर यही है कि गार्ड ड्राइवर एक एक के जी करके आप लोग का ड्रॉप करेंगे दोनों बाजू से, उसी हिसाब से इसको चेक किया जाता है। तो ऑप्शन आप लोग ए के साथ चलिए। At the time of continuity test dash K G per centimetre square pressure is drop by driver from engine. तो यहीं पर देखिए ड्राइवर आप लोग का इंजन से कितना के जी प्रेशर ड्रॉप करेंगे कंटिन्यूटी टेस्ट के लिए। तो इसका जैसे कि रेलवे बोर्ड, जेपीओ या आरडीएसओ का जो गाइडलाइन है इसके अनुसार इसमें आप लोग का पहला फेज में जो भी है ड्राइवर एक के जी आप लोग का ड्रॉप करके कंटिन्यूटी टेस्ट करेंगे। हालांकि इसमें यही प्रोसीजर भी है कि आप लोग इसका सेकेंड चरण में इसको पाँच के जी प्रेशर भी ड्रॉप करके इसका कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी चेक किया जाता है। लेकिन इतना टाइम आप लोग का ए रूट में रहता नहीं, इसलिए एक एक, एक एक के जी का दोनों बाजू से गार्ड एक बार, ड्राइवर एक बार एक एक के जी प्रेशर ड्रॉप करके ही कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं, ताकि आप लोग का कोई भी पंक्चुअलिटी लॉस ना हो। नेक्स्ट चलते हैं, when driver applied emergency brake dash K G per centimetre square pressure is available in brake van. तो जब भी आप लोग का driver loco pilot emergency brake apply करेंगे तो आप लोग का गार्ड वैन में, ब्रेक वैन में, एसएलआर में कितना प्रेशर रहेगा, जीरो के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर या जीरो प्रेशर रहेगा। In air brake engine testing, ये देखिए loco testing, loco engine testing, loco testing के लिए बोल रहे हैं, dash K G per centimetre square pressure should be dropped in sixty seconds from BP engine gauge. तो यहाँ पर इंजन से बीपी का प्रेशर जो ड्रॉप करेंगे एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर ड्रॉप करेंगे साठ सेकंड के लिए। ये लोको आप लोग का टेस्ट होता है, लोको लीकेज टेस्ट होता है, यही कंडीशन में ये किया जाता है। At the time of air brake engine testing dash M M leak hole test is used. तो जब भी लोको लीकेज टेस्ट करेंगे इसमें आप लोग का leak hole test plate use किया जाता है। तो इसका यहीं पर आप लोग का साइज पूछ रहा है, डायमीटर पूछ रहा है, जो कि आप लोग का seven point five M M leak hole test, इसमें leak hole test plate use किया जाता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Brake power percentage of coaching stock is dash percent from intermediate station. तो इंटरमीडिएट स्टेशन या एन रूट एक ही चीज़ है, तो एन रूट से आप लोग का brake power percentage coaching train के लिए कितना होगा, 90% होगा। The permissible flat tyre limit of coaching stock is dash M M. तो यहीं पर देखिए कोचिंग के लिए पूछा है, कोचिंग के लिए या लोकोमोटिव के लिए फ्लैट टायर का लिमिट 50 एम एम होता है और गुड्स के लिए कितना होता है आप लोग कमेंट्स में बताइए। In Buxton H L wagon dash air brake system is provided. तो बक्सन एच एल में आप लोग का twin pipe air brake system use किया जाता है। BBZA brake van provided with dash bogie. तो बीबीजेडए में आप लोग जैसे कि जानते हैं 8 व्हीलर ये ब्रेक वैन है, इसमें आईसीएफ ट्रॉली या आईसीएफ बोगी यूज किया जाता है। In BBZA brake van dash bearing is provided. तो बीबीजेडआई में आईसीएफ ट्रॉली लगता है, इसीलिए इसमें स्फेरिकल रोलर बियरिंग यूज होता है, इसमें एसआरबी यूज होता है, spherical roller bearing. Speed of ICF coach dash KMPH. ICF coach का स्पीड पूछा है 110 केएमपीएच। इसी हिसाब से वंदे भारत का 180 केएमपीएच और एलएचबी का 160 केएमपीएच। ये भी क्वेश्चन बार बार रिपीटेडली आ रहा है आप लोग का, और ये सब आंसर मुंह मुंह में रहना चाहिए। Maximum buffer height of coaching stock is dash M M in empty condition. तो मैक्सिमम बफर हाइट आप लोग का एम्प्टी कंडीशन में कोचिंग स्टॉक के लिए 1105 M M. Minimum buffer height जो होगा कोचिंग स्टॉक का लोडेड कंडीशन के लिए ये 1030 एम एम होगा। Permissible buffer height difference of coaching stock is dash M M. तो आप लोग का बफर हाइट जो डिफरेंस आप लोग का जो भी यार्ड में काम करते हैं तो उन लोग को पता होगा, जो सुपरवाइजर स्टाफ काम करते हैं इसके लिए बहुत तामझाम होता है, जोल जाल होता है, ये आप लोग का ऑपरेटिंग सी एन डब्ल्यू को लेके। तो बफर हाइट डिफरेंस ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है, जो कि परमिसिबल जो होता है ये आप लोग का 75 एम एम होता है, याद रखिए। Which type of coupling is provided in L H B coach. L H B coach में जो कपलिंग आप लोग का प्रोवाइड किया जाता है, sorry friends, which type of coupling is provided in L H B coach, शायद यहीं पर, अ, ये बियरिंग होना था, अ, तो कपलिंग अगर आ जाएगा तो यहीं पर देखिए प्रिंटिंग, अ, ये आप लोग का टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है। तो कपलिंग जो यूज होगा यहीं पर आप लोग का सेमी परमानेंट डेलनर कपलर लगता है, ये होता है आप लोग का semi permanent Dellner coupler use होता है आप लोग का। ये हो जाएगा आप लोग का वंदे भारत कोच के लिए, ये वंदे भारत कोच के लिए है। और एलएचबी के लिए भी आप लोग जान लीजिए, यहीं पर कपलिंग एलएचबी के लिए पूछा है तो एलएचबी में एस टाइप Tight lock coupler use होता है, ये भी याद रखिए, S type tight lock coupler use होता है। तो यहीं पर आप लोग का अगर इसमें, आप लोग का बियरिंग के लिए पूछा होता कि आप लोग का किस टाइप का बियरिंग एल एच बी कोच में यूज होता है, तो ये आप लोग का सी टी आर बी होता है, cartridge taper roller bearing. Dash type of roller bearing is fitted in axle box of ICF coach. तो आप लोग का आईसीएफ कोच के लिए, तो ऊपर बोला फ्रेंड्स ये आप लोग का बियरिंग के लिए क्वेश्चन था। तो आप लोग का 52 नंबर जो क्वेश्चन है ये आईसीएफ कोच का बियरिंग के लिए है। आईसीएफ कोच में स्फेरिकल रोलर बियरिंग यूज होता है, ऑप्शन ए के साथ चलिए। Auxiliary reservoir is charge by dash in twin pipe air brake system. तो एयर चार्ज होता है आप लोग का twin pipe air brake system में, ये एफपी के माध्यम से, सॉरी फ्रेंड्स, ये आप लोग का जो फीड पाइप के माध्यम से होता है। CR is charged with dash kg per centimeter square in twin pipe air brake system. तो कंट्रोल रिजर्वर जो चार्ज होता है ये 5 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर से चार्ज होता है twin pipe air brake system में। DV is directly mounted on dash. तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, रिपीटेडली आ ही रहा है। तो आप लोग का डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व जो डायरेक्टली कॉमन पाइप ब्रैकेट पर ये आप लोग का फिटेड होता है, माउंटिंग होता है, याद रखिए सीपीबी कॉमन पाइप ब्रैकेट। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर आप लोग का NAGPUR DIVISION का JE C&W question paper जो सॉल्व कर रहे थे, पहला पार्ट यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो ये एक टाइप का लाई-, वन लाइनर क्वेश्चन था, जिसमें कि आप लोग जो भी रेगुलर वीडियो वॉच कर रहे हैं, एक भी आप लोग का क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। ऐसे ही आप लोग का अभी वंदे भारत का स्पीड में ही आप लोग को आंसर आप लोग परफेक्टली देना पड़ेगा। ऐसे ही आप लोग का एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट भी आप लोग का नहीं मिल रहा है, तो उसी हिसाब से आप लोग का प्रिपरेशन करना पड़ेगा। तो जैसे कि हर बार बोलते हैं, बढ़िया से प्रिपरेशन कीजिए, बढ़िया से वीडियो देखिए, समझने का कोशिश कीजिए। कहीं पर भी गलती हो रहा तो ज़रूर इसको कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइए। तो इसका सेकंड पार्ट लेके आप लोग का फिर नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा। तब तक के लिए बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए। जय हिंद दोस्तों, जय जगन्नाथ दोस्तों।